हे हाय एवरीवन, सभी कैसे हो? ग्रेट। सो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं अबाउट, एक क्वेश्चन आया था मेरे पास कि सर्टिफिकेशन नेसेसरी है क्या, सर्टिफिकेशन करना ज़रूरी है क्या? ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत आता है, बहुत देखता हूँ ये क्वेश्चन कि अगर आप क्लाउड कर रहे हो तो क्या इसमें सर्टिफिकेशन करना ज़रूरी है। हम्म, हाँ जी, AWS certification is it necessary? ठीक है, तो सॉरी AWS नहीं Cloud की बात करते हैं, सिर्फ AWS की क्यों बात करोगे? ठीक है, तो इसमें अपना पॉइंट क्या है कि अगर आप जॉब कर रहे हो, ठीक है, या अगर आपको जॉब करना है, ठीक है, तो मैं बताऊंगा आपको, देखो कुछ चीज़ें बताऊंगा कि क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, और क्या अंडरस्टैंडिंग है कि क्या कंपनी वाले सोचते हैं। ठीक है, जब आप या मैं या कोई इंटरव्यू लेता है तो वो क्या सोचता है। ठीक है, तो हम देखेंगे कि how much, पहली बात तो is it necessary, ठीक है, क्यों चाहिए, is it necessary, why we need, ठीक है, how much it affects, ठीक है, और value it have for interview. ठीक है, टेलीग्राम का चैनल है, उसमें डिस्क्रिप्शन में अगर टेलीग्राम का चैनल सब्सक्राइब करना हो तो कर सकते हो। How much it effect और value in it have for interview, ठीक है, और क्या फ़ायदा हो सकता है, जॉब बेनिफिट्स क्या क्या हो सकते हैं। ठीक है, तो ये चार चीज़ें कवर करने की कोशिश करेंगे। और सैलरी, सैलरी इम्पैक्ट क्या आ सकता है, ठीक है, ये भी देखेंगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मेरे हिसाब से बनते हैं, कोई और क्वेश्चन आपके हिसाब से बनता है तो मुझे बताना। ठीक है, अब पहला क्वेश्चन, is it necessary? हाँ, मुझसे अगर पूछोगे तो ये नेसेसरी है। क्यों नेसेसरी है? ठीक है, तो ये नेसेसरी इसलिए है क्योंकि अगर आपके पास, आप कहीं पे जाते हो, ठीक है, तो आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है, आपका क्रेडिबिलिटी क्या है कि अच्छा आपको cloud computing आता है, ये मुझे तो AWS भी आता है, मुझे एज्योर भी आता है, मुझे लाइनक्स भी आता है, राइट। तो वो आपका इंटरव्यू लेगा इंटरव्यूअर और आपको सिलेक्ट कर लेगा, राइट। तो इसमें, इसमें ज़रूरत कहाँ पर है क्लाउड की, क्लाउड की कहाँ ज़रूरत पड़ी इसमें, राइट। सर्टिफिकेशन यहाँ पर ज़रूरत कर-, पड़ती है क्योंकि वो आपकी क्रेडिबिलिटी ऐड करते हैं। हाँ आता है यार AWS का सर्टिफिकेशन। अच्छा, सर्टिफिकेशन की वैल्यू कब होती है? जब आप अपने से देते हो सर्टिफिकेशन, जो मेरा मानना है, ठीक है। मैं अराउंड कुछ टाइम से सर्टिफिकेशन जब अपना देता हूँ तो मैं अपनी प्रिपरेशन करता हूँ और मैं एग्जाम में इंटरव्यू देता हूँ, ठीक है। तो होता क्या है कि वो सर्टिफिकेशन आपको एक कॉन्फिडेंस लेवल देते हैं कि अच्छा यार आपने किया हुआ, ठीक है। वो सर्टिफिकेशंस आते अलग वैल्यूज से, राइट। वो जो सर्टिफिकेशंस आते हैं उनकी जो वैल्यू होती है वो भी अलग होती है कि भाई अब मुझे पता है मैं इंटरव्यूअर हूँ, तो आप सोचो कि मैं समझ जाऊँगा कि अच्छा मैं क्या देखूँगा। सबसे पहले तो आपका रिज्यूमे आएगा ना मेरे पास, ओ ओके इन्होंने मशीन लर्निंग का सर्टिफिकेशन किया हुआ, हाँ जी यस, तो इनको मशीन लर्निंग आती है, राइट। AWS का किया हुआ, हाँ जी आता है, ठीक है। या फिर मैं जॉब प्रोफाइल देखूंगा, ठीक है। तो यही दो तरीके होते हैं कि आपका जो टेक्निकल काम चल रहा है वो किस चीज़ पे चल रहा है। और यहाँ नॉर्मली जब एक तो ये ये हुआ कि अगर आप सर्टिफिकेशन करते हो तो डेफिनेटली ये वैल्यू ऐड करेगा, ठीक है। दूसरा एक पॉइंट बताता हूँ, कुछ कंपनीज ना आ, लेती ही तभी हैं जब आपके पास एक पर्टिकुलर लेवल का सर्टिफिकेशन होगा। अब मान लो आप एसोसिएट कर रहे हो, काफ़ी कंपनियाँ होंगी जो प्रोफेशनल लेवल का सर्टिफिकेट नहीं होगा तो वो आपको एंटरटेन ही नहीं करेंगी। तो ये भी एक बड़ा फैक्ट है कि इसलिए आपको सर्टिफिकेशन हमेशा करने चाहिए, ठीक है। अब बात आ गई कि सर्टिफिकेशन कैसे करना चाहिए। सर्टिफिकेशन भाई आप अपने से करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस हमेशा हाई रहेगा, आपके कंसेप्ट हमेशा क्लियर रहेंगे क्योंकि आप मेहनत करते हो। एक ह्यूमन नेचर मैंने देखा है कि अगर आप सर्टिफिकेशन कर लेते हो ये फ्रॉड तरीके से, ठीक है, कई बार आजकल बहुत हो रहा है फ्रॉड तरीके से लोग सर्टिफिकेशन करते हैं, गलत तरीके से कंपनी में घुस जाते हैं, बाद में रोते हैं, बाद में वो रोते हैं क्योंकि कंपनी में घुस गए, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद कंपनी देखेगी अच्छा ठीक है, जब काम नहीं करोगे, परफॉर्म नहीं करोगे, कंपनी आपको धक्का दे देगी। ऐसा भी बहुत होता है, ठीक है। बहुत कम लोग होते हैं जो उसके साथ में सर्वाइव कर जाते हैं, लेकिन मेहनत उनको भी पूरी करनी पड़ती है, ठीक है। तो आपकी लाइफ हो जाती है स्ट्रगल अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो। नॉलेज ज़रूरी होनी चाहिए। तो सर्टिफिकेशन अपने से प्रिपरेशन करके करो तब तो फ़ायदा है, अदरवाइज वो वेस्टेज ऑफ मनी है, ठीक है। होगा क्या, आपने सर्टिफिकेशन किया हुआ, आपका रिज्यूमे देखा, कई बार मेरे साथ तो ऐसा हुआ कि अच्छा ठीक है आप बोले बहुत अच्छा है, इसको तो बंदे को पकड़ लूँगा, अगर मैं अगर मेरे पास आ गया ना तो मैं इसको रख लूँगा। आपने चार क्वेश्चन पूछे, आपको समझ में आ जाता है कि क्या है। इंटरव्यूअर भी समझते हैं, ठीक है, वो जैसे ही आप पूछोगे चार क्वेश्चन उनको समझ में आ जाएगा कि भाई ठीक है इसको आता है या नहीं आता, how much the other person information वो कितनी है उसके पास, कितनी नॉलेज वो है, वो पता लग जाता है। क्योंकि जैसे आप क्वेश्चन पूछोगे बेसिक कंसेप्ट पूछते हैं, क्लियर हो जाता है। तो ये एक मेरा पॉइंट है कि सर्टिफिकेशन तब करो जब आप अपने से कर रहे हो या रियली में आपने पढ़ाई करी है, और अगर फ्रॉड भी कर रहे हो तो भाई ढंग से कुछ बताने लायक है तुम्हारे पास कंटेंट, नहीं तो फिर बेकार है, ठीक है। Then it is a wastage of money. तो ये डेफिनेटली आपको जॉब में बेनिफिट देता है। अगर आप ही सोचो, आप कहीं किसी कंपनी में जाओगे या आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हो, तो अगर किसी के पास सर्टिफिकेशन है तो डेफिनेटली एक क्रेडिबिलिटी ऐड हो गई कि हाँ ये नॉलेज है, तो आप उसको ज़्यादा प्रेफर करोगे या विदाउट सर्टिफिकेशन को प्रेफर करोगे। तो तो ये फ़ायदा देता है। सेम केस आपका फिर सैलरी पे भी इम्पैक्ट आता है, क्योंकि अगर आपने सर्टिफिकेशन किया हुआ है तो डेफिनेटली, और अगर आपकी नॉलेज अच्छी है, सर्टिफिकेशन प्लस नॉलेज अगर अच्छी है तो डेफिनेटली। इंटरव्यूअर के लिए अगर मुझसे पूछोगे तो प्रैक्टिकली मैंने काफ़ी केसेस में देखा है कि वो जस्ट इन्फॉर्मेशन चेक करते हैं। इंटरव्यूअर को नॉर्मली इतना मैटर नहीं करता कि सर्टिफिकेशन है या नहीं है, वो तब मैटर करता है कि अच्छा हाँ सर्टिफिकेशन है तो ये मैं इस काम के लिए ले सकता हूँ, और उसके बाद फिर वो नॉलेज चेक करते हैं उसके बेस पे, ठीक है। तो इंटरव्यूअर के लिए इफ़ेक्टिव है, ज़रूरत है, असर करता है हंड्रेड परसेंट, लेकिन इंटरव्यूअर ये ज़रूर जानते हैं कि आजकल फ्रॉड सर्टिफिकेशन बहुत होते हैं, हर दूसरा बंदा फ्रॉड सर्टिफिकेशन के साथ आता है, तो उसको इतना ज़्यादा वैल्यू इस चीज़ को नहीं देते। कई इंटरव्यूअर्स के दिमाग में ये चीज़ होती है कि सर्टिफिकेशन तो उसने फ्रॉड ही करे होंगे, काफ़ी बहुत इस तरीके का आजकल जो मार्केट है ना इस तरीके का हो गया, तो नॉलेज चेक करते हैं, ठीक है, जो आप लिख रहे हो उस पर आपकी नॉलेज चेक करेंगे। दैट्स वाई मैंने बोला कि अगर आप भैया सर्टिफिकेशन कर रहे हो तो उस चीज़ की नॉलेज भी आपके पास प्रॉपर होनी चाहिए, ठीक है। और वाई we need, भाई अगर अच्छी जॉब लेनी है और अब मान लो आपने ए डब्ल्यू एस का या एज्योर का सर्टिफिकेशन किया, आपने दो सर्टिफिकेशन किए, फिफ्टीन थाउजेंड आपने इन्वेस्ट किया, राइट, मे बी आपने ट्वेंटी थाउजेंड इन्वेस्ट किया, ट्रेनिंग भी तो हुआ प्लस आपका एग्ज़ाम हो गया, तो आपने दो पेपर के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लगाया, मतलब इसमें आपका ट्रेनिंग प्लस एग्ज़ाम कॉस्ट आ गया, तो वहाँ पे आपने सॉल्यूशन आर्किटेक्ट कर लिया एज्योर के अंदर, तो ये आपका इन्वेस्टमेंट है, इस पर रिटर्न भी तो है, आर ओ आई देखो ना कितना आता है, ठीक है। अगर आपकी जॉब लग रही है अभी आपको पैकेज है सिक्स लैक्स का, ठीक है, तो क्या होगा, आप तो सीधे मार्केट में जाओगे और, और आप बोलोगे मुझको तो आप टेन लैक्स का पैकेज दे दो, ठीक है, या ट्वेल्व लैक्स का पैकेज दे दो, ठीक है, आप तो ऐसे बोलोगे, या फिफ्टीन लैक्स का पैकेज दे दो, राइट। तो ये क्या होगा, ये देखो आप आर ओ आई कितना अच्छा है, ठीक है, आपने बोला और आपको आर ओ आई कितना अच्छा मिला, लेकिन वो कब मिलेगा जब आपको एक्चुअली में नॉलेज है। तो अगर आप सर्टिफिकेशन करते हो तो आप उसके लिए मेहनत करोगे, मेहनत करोगे तो आपको पैकेज में इन्वेस्ट होगा। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपने एक बार लगाया और उसके बाद आपका पैकेज हो गया सिक्स, सपोज करो मैं मिनिमम ब्रैकेट पे जाता तो टेन लैक्स हो गया, तो आपको एडवांटेज हो गया फोर लैक्स का, ठीक है। फोर लैक्स डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दो, वो तो हर महीने तो ना एडवांटेज आ रहा है, मतलब वन गो में किया। तो आपको थोड़ा स्मार्ट होने की ज़रूरत है। यहाँ लोग ट्रेनिंग्स पे पैसा नहीं खर्चना चाहते, ठीक है। अगर आप फॉरेन साइड पे देखोगे तो वो ट्रेनिंग्स पे काफ़ी पैसा खर्चते हैं, वो सर्टिफिकेशंस पे काफ़ी पैसा खर्चते हैं, लेकिन उसका उसको फ़ायदा मिलता है, ठीक है। अगर आप उनको देखोगे तो वो डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करते हैं, वो समझते हैं क्या है, ठीक है। तो जब आप डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करोगे, आपको कैसे काम करना है फॉलो करोगे, क्योंकि उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी आपका एग्ज़ाम निकल सकता है, ठीक है। तो वो उनका कॉन्फिडेंस लेवल और उनका वर्किंग लेवल और उनका जो वर्क लाइफ बैलेंस है वो एक्चुअली ज़्यादा मीट करता है। अदरवाइज़ क्या होता है, आप जॉब में फर्जी तरीके से गए और उसके बाद आप स्ट्रगल करते रहते हो, आपका जो ऑफिस के बाहर का टाइम है वो भी आपका वेस्ट होता है और आपका जो ऑफिस के अंदर है वहाँ तो आपको काम मिलता रहेगा बराबर, तो वो लोग तो नहीं रुकेंगे, तो आपका लाइफ वेस्ट होता है। इसलिए मैं कहता हूँ फॉरेन अप्रोच को फॉलो करो, आप अच्छा मार्केट से सैलरी इंक्रीज़ करो, आप अपने स्किल सेट को इंक्रीज़ करो बाय इन्वेस्टिंग सम मनी। अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो डेफिनेटली आपका आरओआई हमेशा ज़्यादा आएगा। गेटिंग गेटिंग माय पॉइंट? तो आई होप मैं अपनी बात क्लियर कर पाया हूँ। और अगर आप मेरी बात से एग्री करते हो या अगर आप कुछ और पॉइंट रखते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। आपको कुछ और आपका इनपुट है, आपको लगता है कुछ सर्टिफिकेशन नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा है, तो आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में। बट उसके साथ फिर प्रॉपर एक लॉजिक देना, ठीक है, एक प्रॉपर लॉजिक देना और प्रॉपर रीज़न समझना। मैं ये बातें बता रहा हूँ आपको अपने ट्वेल्व प्लस ईयर एक्सपीरियंस की वजह से, ठीक है। अगर मैंने सर्टिफिकेशंस किए हैं तो फ्रॉड सर्टिफिकेशंस में हमेशा दिक्कत होता है, इसलिए जब मैंने इन्वेस्ट किया तो मुझे फ़ायदा हुआ। और ये मेरे साथ केस में नहीं है, मैं बहुत सारे केसेस में देख चुका हूँ। आप किसी के पास जाके देखो, इंटरव्यूअर सबसे पहले कहता है सर्टिफिकेशन तो उसने ऐसे ही किया हुआ होगा, ऐसे लोगों ने इमेज बना ली है, ठीक है। लेकिन अगर आपने मेहनत करी है तो वो आपके दिखती है और आपके आंसर्स में आती है। तो मेरा ये पॉइंट है और एक्सपीरियंस से है, तो अगर आपको लगता है कुछ है तो फिर प्रॉपर लॉजिक देना। तो लेट्स सी आपका कमेंट सेक्शन में क्या आता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। अगर ए डब्ल्यू एस लर्न करना चाह रहे हो तो मेरी प्लेलिस्ट है यहाँ पर, और या प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ए डब्ल्यू एस की लाइव क्लासेस हैं जिसमें 46 वीडियोज़ हैं, ये लेटेस्ट इंटरफेस के साथ है और ये रिकॉर्डिंग है, क्लास रिकॉर्डिंग है। और अगर ए डब्ल्यू एस को पढ़ना चाहते हो तो आपके पास A W S solution architect की प्लेलिस्ट है जिसमें आपको प्रॉपर सीरीज़ मिल जाते हैं। वीडियोस थोड़ा ओल्ड होता है लेकिन कंसेप्ट कभी चेंज नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर मिल जाएगा जो A W S solution architect की प्लेलिस्ट है, ये वाला है, ठीक है, ये आप फॉलो करो। ए डब्ल्यू एस से रिलेटेड कोई डाउट है, A W S Hindi videos में जाओ, आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। लाइनक्स के बेसिक कंसेप्ट समझना चाहते हो तो लाइनक्स की प्लेलिस्ट है, वो भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। मेरी मोबाइल ऐप है जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वो देखिए और उस ऐप के थ्रू आपको प्रॉपर अपडेट मिल जाएंगे। तो यहाँ लाइनक्स के आपको वीडियोस मिल जाएंगे और काफ़ी बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी मिल जाती है।
ठीक है। डेवऑप्स से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं तो आप डेवऑप्स की ये प्लेलिस्ट देखो, इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलती हैं और काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट मिलेंगे, आप कैसे डेवऑप्स का फुल कोर्स कर सकते हो, क्या है, वो सब आपको मिलता है। तो thank you for watching this video, wish you very good day, wish you very good career. कोई भी क्वेश्चन हो तो आगे भी मुझे बताते रहिए and I will try to provide you the solution. Thank you.